भगवान शंकर के ग्यारहवें अवतार कहे जाने वाले जी का व्रत और पूजन करने से हर मनोकामना पूरी हो जाती है। सुख, समृद्धि, यश और संतान प्राप्ति के लिए मंगलवार का व्रत रखना शुभ माना जाता है। हनुमान जी से जुड़ी mangalwar vrat katha पाठ करके इस उपवास को पूरी श्रद्धा के साथ पूर्ण करना चाहिए। तो चलिए कथा शुरू करते हैं। प्राचीन समय की बात है, किसी नगर में एक ब्राह्मण दंपति रहते थे। उनके कोई संतान न होने के कारण वो बेहद दुखी थे। हर मंगलवार ब्राह्मण वन में हनुमान जी की पूजा के जाता था। वह पूजा करके बजरंगबली से एक पुत्र की कामना करता था। उसकी पत्नी भी पुत्र की प्राप्ति के लिए मंगलवार का व्रत करती थी। वह मंगलवार के दिन व्रत के अंत में Hanuman Ji को भोग लगाकर ही भोजन करती थी। एक बार व्रत के दिन ब्राह्मणी ने भोजन नहीं बनाया और ना ही हनुमान जी को भोग लगा सकी। तब उसने प्रण किया कि वो अगले मंगलवार को Hanuman Ji को भोग लगाकर ही भोजन करेगी। वो भूखी प्यासी छह दिन तक पड़ी रही। मंगलवार के दिन वो बेहोश हो गई। हनुमान जी उसकी श्रद्धा और भक्ति देखकर प्रसन्न हुए। उन्होंने आशीर्वाद स्वरूप ब्राह्मणी को एक पुत्र दिया और कहा, यह तुम्हारी बहुत सेवा करेगा। बालक को पाकर ब्राह्मणी बहुत खुश हुई। उसने बालक का नाम मंगल रखा। कुछ समय बीता। जब ब्राह्मण घर आया तो बालक को देख पूछा, वह कौन है? पत्नी बोली कि मंगलवार के व्रत से प्रसन्न होकर हनुमान जी ने उसे यह बालक दिया है। यह सुनकर ब्राह्मण को अपनी पत्नी की बात पर विश्वास नहीं हुआ। एक दिन मौका पाकर ब्राह्मण ने बालक को कुएं में गिरा दिया। घर पर लौटने पर ब्राह्मणी ने पूछा कि मंगल कहाँ है? तभी पीछे से मंगल मुस्कुरा कर आ गया। उसे वापस देखकर ब्राह्मण चौंक गया। उसी रात को बजरंगबली ने ब्राह्मण को सपने में दर्शन दिए और बताया, यह पुत्र उन्होंने ही उसे दिया है। सच जानकर ब्राह्मण बहुत खुश हुआ। जिसके बाद से ब्राह्मण दंपति नियमित रूप से mangalwar Vrat रखने लगे। मंगलवार का व्रत रखने वाले मनुष्य हनुमान जी की अपार कृपा होती है। इसीलिए मंगलवार का व्रत श्रद्धा और भाव से रखना चाहिए। साथ में Hanuman Ji ki katha सुननी चाहिए, जिससे हर इंसान की मनोकामना पूरी हो सके।